नमस्कार मैं हूँ राशे का वजाज आप देख रहे हैं जीन भारत लहरदगा में राम नवमी के दिन हुए साम्प्रदाइक हिंसा के बाद तनाव कुन स्थिती को फिलहाल जीला प्रशाशन पुलिस प्रशाशन के द्वारा स्थिती नियंतरन कर ली गई है आज पुर्व मुख्य मंतरी रगूवरदास लहरदगा पहुचकर पीडित के गाऊँ जाना चाह रहे थे मगर रास्ते में ही जीला प्रशाशन के अनुरोद पर उन्हें वापस होना पड़ा पुर्व मुख्यमंत्री रगवर्दास ने कहा कि लोहरदगा में हुए दंगा में पेरफाई का हाथ है वर्तमान किस सरकार में वोट बैंक और तुष्टी करन की राजनीती के कारण कही ना कही एसी शक्तियों को संरक्षन सरकार के मंत्री इस्तर पर और मुख्यमंत्री इस्तर पर ये संरक्षन ऐसी शक्तियों को मिल रही है जिसके कारण ही ये घटना लोहरदगा में हो या बेरमों में हो जबकि बहुत संख्यत समाज का सनातन और सरना समाज कोई भी धार में कारिक्रम होता है एक खास समाज के कटरपन थी इसलाम विचार धारा के आतंगवादी संगठन का हाथ है कि नहीं इसकी सरकार को ज्राच करनी चाहिए और कड़ी कारवाई करनी चाहिए का हाथ है और हमने 2019 में क्रिम्नल एमेंड्मेंट एक्ट 1908 के सेक्शन 16 के तहत पी एफाई को हमने प्रत्यमिदित किया जो आज भी लागू है और देश का जार्खन पहला राज जहां हमने पी एफाई जैसा इसलामी कातंग वादी संगठन को प्रत्यमिदित किया क्योंकि संगठन का काम है धार्मी कुनमात फैलाना हिंदू मुसलमान का दंगा कराना राज और देश में आरदक्ता पैदा करना और इसी को ध्यान में रखकर हमारी सरकार ने पी एफाई को प्रत्यमिदित किया था लेकिन बरत्यमान सरकार में यह बोट बाइंक और तुष्टी करन की राजनीति के ताहत कहीं न कहीं ऐसी सक्तियों को संरक्षन सरकार के मंद्री अस्तर पर और मुख मंद्री अस्तर पर यह संरक्षन ऐसी सक्तियां को मिल रही है जिसके कारणी यह घटना लोहरदग्गा में हो चाए बुर्मू हो चाए हो जब भी बहुत संक्यक समाज सनातन और सरना समाज का कोई भी धार्मिक कारकरम होता है तो एक खास समाज के जो कटरपंथी इस इसलामी विचार धारा के मैं सभी मुसल्मान को नहीं दोश्च दे रहा हूं उस मुसल्मान समाज में भी जो इसलामी कटरपंथी लोग हैं जो जारकन में संप्रदायक साभार दवातावरन को समाप्त करना चाहता है मैं सरकार से मांग करता हूं कि सारे मामले का SIT से जाच कराकर और इन सारी घुटनाओं में PA5 जैसा इसलामिक आतंगवादी संगठन का हाथ है कि नहीं इस सरकार को जाच करानी चाहिए और कड़ी करवाई करनी चाहिए करने भी यह नहीं है राजनीती तो कर रहा है मान्य रामेश्वर उराओं जी को यहां के जन पर नहीं थी है बार बार लोहर्दगा में दंगा क्यों हो रहा है क्या इसकी रिस्पोंसिबिल्टी ओर लेंगे मान्य मंत्री जी मान्य मंत्री जी एक आईजी एस्तर के पुलिस परसासन के भी अधिकारी रहे हुए और मेरा सिधे आरोफ है जो लोगों के द्वारा है सारा संरक्षन राष्ट बिरोदी सक्तिया समाज तोड़क सक्तिया देश तोड़ा सक्तियों का संरक्षन का सरगना यहां के मंत्री जी है यहां के एक राजसवा के सांसर जी है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले